बिजनौर के बैराज रोड पर दो बाइकों की टक्कर के बाद बाइक से नीचे गिरी मां बेटी को ट्रक ने कुचल दिया। हादसे में दोनों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई, जबकि पति गंभीर रूप से घायल हो गया। मां बेटी की मौत से परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और कानूनी कार्यवाही में जुट गई। दरअसल यह दर्दनाक हादसा बिजनौर शहर कोतवाली क्षेत्र के नेशनल हाईवे चौंतीस पर बैराज रोड पर दो बाइकों की टक्कर के बाद एक बाइक पर सवार पति पत्नी और एक बच्ची सड़क पर गिर गए। तभी वहां से गुजर रहे एक ट्रक ने पत्नी और बच्ची को कुचल दिया, जिससे दोनों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि पति गंभीर घायल हो गया। आपको बता दें, पानीपत की फार्मा कंपनी में सुपरवाइजर के पद पर तैनात भीष्म अपनी पत्नी उजाला और पांच वर्षीय बेटी कनिषा के साथ बाइक पर सवार होकर धामपुर से पानीपत जा रहा था। बताया जा रहा है कि जैसे ही बाइक बैराज रोड पर बैराज से कुछ पहले पहुंची, तभी सामने से आ रही दूसरी बाइक से बाइक की टक्कर हो गई। टक्कर के बाद बाइक पर सवार तीनों लोग सड़क पर गिर गए और वहां से गुजर रहे एक ट्रक ने मां और बेटी को कुचल दिया, जिसमें दोनों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि भीष्म गंभीर रूप से घायल हो गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल को अस्पताल में भर्ती कराया और दोनों शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बताया जा रहा है कि भीष्म की चाची की कुछ दिन पहले मौत हुई थी, जिसकी आरष्टि में शामिल होने के लिए भीष्म अपनी पत्नी और बच्ची के साथ कल धामपुर क्षेत्र के उमरी खदाना गांव आए थे और सुबह धामपुर से पानीपत जा रहे थे। हादसे की सूचना से परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।